नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका bhojpuri now में। वीडियो में बात करने वाले हैं हम Ritesh Pandey के वीडियो सॉन्ग के बारे में, जिसका नाम है purbi bayariya. दोस्तों इस वीडियो सॉन्ग ने इतिहास रच दिया है। आपको बता दें कि साल 2021 का सबसे बड़ा गाना शायद साबित हो सकता है purbi bayariya Ritesh Pandey का। आपको बता दें दोस्तों कि इस गाने ने सबसे ज़्यादा समय तक YouTube के ट्रेंडिंग सेक्शन पर अपनी जगह बनाई है, वो भी टॉप 1 पर, जिसे लेकर दोस्तों Ritesh Pandey ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म द्वारा एक poster भी साझा किया है, जिसमें वो ये इन्फॉर्मेशन देते हुए नजर आ रहे हैं कि ये जो उनका गाना है purbi bayariya, वो भोजपुरी के इतिहास में सबसे ज़्यादा दिन तक ट्रेंडिंग में रहने वाला गाना बन चुका है। आपको बता दें कि लगातार 10वें दिन तक ये जो गाना है वो YouTube के म्यूज़िक सेक्शन पर टॉप 1 पर अपनी जगह बनाया हुआ है। इसे लेकर एक नया इतिहास भोजपुरी इंडस्ट्री में बन चुका है सबसे ज़्यादा दिन तक ट्रेंडिंग में रहने का। और एक तरीके से दोस्तों आपको बता दें कि बहुत सारी भोजपुरी एक्टर्स और अभिनेत्रियां जो हैं वो इस गाने पर रील्स भी बनाई हैं। और इस गाने ने जब ये इतिहास बना दिया है तो भोजपुरी एक्ट्रेस Rani Chatterjee क्या कहती हैं वो भी आपको हम बताते हैं। Rani Chatterjee ने इस poster को शेयर करते हुए ये कहा है कि जब इंडस्ट्री में हो रहे विवादों के बीच, नेगेटिव खबरों के बीच आप अच्छा काम करते हैं और आपका गाना ट्रेंडिंग पे होता है तो बहुत गर्व महसूस होता है, आप हमेशा गर्व महसूस करवाते हैं। दोस्तों ये बोल है Rani Chatterjee के, और ये बोल तब निकले हैं जब ये जो गाना है वो YouTube के ट्रेंडिंग सेक्शन पर लगातार बना हुआ है। आपको बताएं दोस्तों कि ये जो गाना है purbi bayariya, इसमें जिस तरीके से हमारी देसी हवाओं को बताया गया है कि ये जो मज़ा हमारी देसी हवाओं में है वो मशीनी एसी पंखे में नहीं है, वो दोस्तों सबका जो दिल है वो भा चुकी है, जिसकी वजह से ये गाना इतना शानदार प्रदर्शन दिखा रहा है, इतिहास रच चुका है एक तरीके से YouTube के ट्रेंडिंग सेक्शन पर लगातार 10वें दिन पर टॉप 1 पर रह के। तो दोस्तों एक बड़ी उपलब्धि Ritesh Pandey के लिए। इस गाने के बारे में आप क्या सोचते हैं और ये जो इतिहास नया रच चुका है भोजपुरी इंडस्ट्री का, आने वाले समय में इस इतिहास को कौन सा भोजपुरी सितारा तोड़ सकता है वो भी आप comment सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं। तो क्या आपको लगता है दोस्तों ये भी कि क्या Ritesh Pandey का 2021 का सबसे बड़ा गाना यही होगा purbi bayariya, या दोस्तों आने वाले समय में इससे भी एक भयंकर गाना, एक बवाल गाना Ritesh Pandey का दस्तक दे सकता है? आपकी क्या राय है comment सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और देखते रहें bhojpuri now.